आध्मा नियम है, इसका बिल्कुल उल्टा है, आध्मा नियम ये है कि रात को जबी भी खाना खाएं तो दो घंटे तक आराम नहीं करना, दुबहर को खाना खाते ही आराम करना, रात को कभी भी खाना खाके दो घंटे बाद भी आराम करना, अब आम बोलेंगे रात का क्या है रात की बात ऐसी है कि सूरी चला गया हूँ चंद्रमा आ गया है आप सभी जानते हैं कि चंद्रमा शीतल है चंद्रमा शीतल है तो शरीर भी शीतल है और शरीर शीतल है तो ग्लट प्रशर लो है और जब लो बीपी होता है तो काम ही करना चाहिए आराम करेंगे तो फिर ततील फाएगी हर्ट हो किसी भी डॉक्टर से आप अगर एक जर्णल नॉलिज के लिए बात करेंगे हाई बीपी में क्या करेंगे तो वो बुलेगा आराम करो लो बीपी में क्या करो तो तुरन तहेगा काम करो तो लो बीपी होता है रात को खाना खाने के बार तो हम थोड़ा आराम करें सबसे अच्छा काम क्या है आईवेद में कहा गया है रात को खाने के बाद सबसे अच्छा काम है टहलना कितना टहलना कम से कम पाँच सो कदम गिल करना अधिक से अधिक हजार कदम हैं। पापसो तो कम से कम है। तो आप जो मॉर्निंग वॉक करते हैं यह एक छोटा सा सजुशेशन है कि इवनिंग व्फुक करेजाई। मॉर्निंग वॉक की जगें इवनिंग वॉक शुरु करें। खाने के बास, बहुए गली में कर लीजे अधेरा है लाइट नहीं है तो छट पर कर लीजे आपके पिछबारी में कर लीजे गिनके आपको पाठ कदम चलना जिंदिगी आपकी इतने आराम से कटेगी शाम को खाने के बाद जो इवनिंग वॉक कर ले पाठ कदम, हजार कडम तो शरीर में बात का प्रखुब होता है बात वायू और वाक करेंगे, दौड़ेंगे, भागेंगे, एकसरसाइस करेंगे तो वायू और बढ़ता है तो वायू का प्रखुब है जो मैंने आपसे थोड़ी देपे लिगा 80 रोहों का कारण होता है इसलिए भारत के आयुवेत शास्त्र में कहा गया है कि सुबह की समय में आराम से बैठ कर यूग करें प्रायाम करें जिसमें दौर भाद यादा ना हो और रात को खाने के बाद आप थोड़ा चाहें तो दौरण भाद करें वाकिंग करें वाकिंग करें ब्रिक्स वाकिंग करें medium space पे करें medium space पे करें जैसे करें walking रात को कम उसे कम हजार पर दुबहर को खाने के बाद आराम और रात को खाने के बाद थोड़ी देर walking और फिर थोड़ा कुछ इदरुदर का काम कुछ reading, कुछ study दो घंटे मिता दीजे खाना आपने 7 बजे खालिया तो 9 बजे तक समय निकाल दीजे फिर आप सोने के लिए चले जाए ये 8 बजे खालिया तो 10 बजे तक का समय मिता दीजे फिर आप सोने के लिए चले जाए